BBC की जो रेपुटेशन है ना, वो बहुत हाई थी। मतलब जैसे ही आप कहोगे कि BBC में ऐसा हुआ तो सारी की एक उँगली उधर है तो 3 उँगली आपकी तरफ होंगी कि सब आपकी उँगली अच्छा आप ही में कुछ ना कुछ कमी है, आप में ही कुछ है। तो जैसे राजा को भी शुरू में विश्वास नहीं हुआ, नहीं कि तुम ज़्यादा सोच रही हो, ऐसा तो कुछ है ही नहीं, वहाँ के लोग तो इतने अच्छे हैं, ऐसी स्टोरीज़ करते हैं ये। अ, देखिए उभरना बहुत मुश्किल था क्योंकि मैंने उस समय सुसाइड करने की कोशिश की थी, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन हो गया था मुझे। मैं कभी सर दर्द की गोली भी नहीं खाती हूँ।
देखिए अम, हम लोगों ने इंटरकास्ट मैरिज शादी की है, तो मैं अपनी कास्ट को लेकर तो मैं चर्चा नहीं करता हूँ, लेकिन चूँकि आपने पूछा है तो जो मेरा जो कास्ट है वो प्रिविलेज कास्ट है, जिनको प्रिविलेज मिला हुआ है, जिनको सदियों से जो है हर तरह का जो है प्रिविलेज समाज ने दिया है। तो मेरे साथ तो वो उस तरह की चीज़ें नहीं हुई हैं। हाँ, बट चूँकि मेरा नाम मीना से जुड़ा हुआ है, तो कई सारे दोस्त जो है छूट गए, कई सारे दोस्त बन गए।
उस समय मैंने बहुत गुस्से में शुरू किया था जब मूक नायक शुरू किया उससे पहले मुझे पता था कि बाबा साहिब ने 31 जनवरी को मूक नायक शुरू किया था, तो मेरे दिमाग में ये आया कि बाबा साहिब ने उस समय भी यही वजह थी जो शुरू किया था कि उस समय भी असल मुद्दे सामने नहीं आ रहा था और वही वजह ये भी है।
फाइनेंशियल और बच्ची को जो है पीछे से जब ये फील्ड पे रहे तो मैं इसको संभालूँ, तब ये एक साल की भी नहीं हुई थी, तब मीना ने मूकनायक शुरू कर दिया था।
सही बताऊँ तो अंबेडकर को बहुत लेट जाना और राजा भी जो है मेरे साथ जुड़े तो वै-, वैसे वो जान रहे थे चीज़ें, लेकिन इतना डीपली हम लोग जब साथ आए और ऐसे लोगों के साथ मिलते रहे, इस तरह के हमारे कांटेक्ट बने, तो हम लोगों की और आपसी समझ जो है बढ़ती गई। और हम लोग हमेशा डिस्कशन करते हैं, मतलब ऐसा नहीं कि रूम में सिर्फ हम हस्बैंड वाइफ की तरह रहते हैं, हम पूरा एकदम दोस्त की तरह डिस्कशन करते हैं किसी मुद्दे को लेके। कई बार ऐसा होता है इतनी बहस हो जाती है कि ये अपनी बात पर अड़े रहते हैं, मैं अपनी बात पर अड़े रह-, रहती हूँ, तो फिर हम लोग तीसरे को इन्वॉल्व करते हैं।
साथियों जय भीम, मैं हूं engineersneha और आप देख रहे हैं the think. इस वक्त हमारे साथ है दो मीडिया पर्सन और बहुजन मीडिया को खड़ा करने का उन्होंने सोचा है और the mooknayak फिलहाल चला रहे हैं। आज उनसे बातचीत करेंगे और उनके जीवन से जुड़े संघर्ष को भी जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है मैम, मीना मैम और राजा सर आपका। अ, सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगी कि the mooknayak ही क्यों शुरू किया आपने, कुछ और भी नाम हो सकता था?
अ, the mooknayak शुरू करने की एक ये ख़ास वजह थी कि उस समय मैंने बहुत गुस्से में शुरू किया था। जब मूक नायक शुरू किया उससे पहले मैंने खुद मीडिया में काम किया हुआ था, फ्रीलांस काम कर रही थी, तो वो एक कमी लग रही थी, एक तो मुद्दों की कमी लग रही थी, ऊपर से जो पैट्रियार्की है ना वो बहुत हावी लग रही थी मुझे मीडिया में। तो वो, वो सारी चीज़ें, कास्टिज्म तो था ही, लेकिन एक वो पैट्रियार्की जो है, मैं जो दूसरी तरफ मीडिया भी था, जो चाहे अल्टरनेटिव मीडिया हो चाहे उसका भी अल्टरनेटिव हो, उसमें भी एक पैट्रियार्की मुझे लग रही थी। तो मैंने कहा वो पैट्रियार्की तो कैसे जाए, या तो हमें अपना शुरू करना पड़ेगा। तो फिर इस तरह से मैंने शुरू करने का सोचा और मूक नायक इसलिए नाम रखा क्योंकि वो जनवरी का ही टाइम था जब मैं एकदम पूरा ये फ्रस्ट्रेशन में चल रही थी।
और उस समय मुझे पता था कि बाबा साहेब ने इकतीस जनवरी को मूकनायक शुरू किया था, तो मेरे दिमाग में ये आया कि बाबा साहेब ने उस समय भी यही वजह थी जो शुरू किया था कि उस समय भी असल मुद्दे सामने नहीं आ रहा था और वही वजह ये भी है। तो फिर हम लोगों ने सोचा कि मूकनायक ही रखते हैं। अब मूकनायक में फिर हम लोग सोचे कि कॉपीराइट तो नहीं आ जाएगा क्योंकि भाई जो भी है संपत्ति उनकी है। तो फिर हम लोगों ने अपने सीनियर जर्नलिस्ट से पूछा कि हम लोग ना ऐसे-ऐसे अपना अपना वेंचर शुरू करने जा रहे हैं और मूकनायक के नाम से शुरू करना चाह रहे हैं। तो अनिल चमड़िया सर से हम लोगों ने सजेशन लिया था, तो उन्होंने कहा कि नहीं मूकनायक आप रख सकते हैं क्योंकि बाबा साहेब की जो संपत्ति है उन्होंने कभी भी अपने तक सीमित नहीं रखी, वो सार्वजनिक है।
सार्वजनिक
तो पहले उसकी वजह से कॉपीराइट नहीं आ सकता। दूसरा, अब इतने साल हो चुके हैं क्योंकि 101 साल हो चुके थे उस समय मूकनायक को, तो भी नहीं आएगा कॉपीराइट। और फिर भी फिर हम लोगों ने फिर वैसे ही मूकनायक रखा और हम लोग डोमेन वगैरह खरीदना शुरू कर दिए। अब डोमेन में मूकनायक नहीं मिल रहा था क्योंकि ऑलरेडी महाराष्ट्र में और, और जगह भी मूकनायक चल रहा था, तो फिर नहीं मिल रहा। फिर हम लोगों ने इसके आगे क्या करें, फिर हम लोगों ने दा लगाने की सोची और दा लगाने की ये वजह थी कि एक तो वो बहुत लेटेस्ट है अभी, दा वायर दा सब कुछ दा दा कर रहे हैं। फिर हमने सोचा कि कहीं कुछ ख़राब तो नहीं हो जाएगा, हम नाम के साथ कोई छेड़छाड़ तो नहीं कर रहे। फिर हम लोगों ने सर को फ़ोन लगाया, सर को हमने ऐसे ऐसे बताया कि डोमेन नहीं मिल रहा है ये वो, तो उन्होंने हमने कहा कि सर दा लगा लें, तो उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल लगा सकते हो, जैसे ही तुम दा लगाओगे तो इसका मतलब है कि ये वही मूकनायक है जो 1920 में शुरू हुआ था और वो तुम अब जो है उसको फिर से शुरू कर रहे हो, तो इसमें कोई भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से फिर हम लोगों ने मूकनायक की शुरुआत की।
मैं सर आपकी तरफ आना चाहूँगी कि the mooknayak आपने शुरू किया तो हम तो अभी तक मीना मैम को ही जानते थे, आप हमेशा पर्दे के पीछे रहे, तो क्या जिम्मेदारी रही आपकी तरफ मूकनायक को लेकर?
आ, मैं तो मतलब कहीं और काम कर रहा था, मैं मेन स्ट्रीम मीडिया में था और मेरी जिम्मेवारी थी कि जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो बिगड़े नहीं, क्योंकि मूकनायक से तो कुछ आमदनी हो नहीं रही थी। आ, हम अपनी जो सेविंग है, चाहे मेरी जो अर्निंग है, मीना की जो सेविंग है, वही शुरू में हमने लगाया। तो फिर आ, मेरी जिम्मेवारी थी कि आपको जो है काम करना है मेन स्ट्रीम मीडिया में, आ, बच्ची को संभालना जब फील्ड पे मैं रहूँ तो। वर्क फ्रॉम होम हो गया था कोरोना के समय में, तो वर्क फ्रॉम होम में कोरोना के समय बच्ची संभालना, काम करना और जो कुछ पैसे घट रहे हैं तो वो मीना को दे देना। ट्रेवल एक्सपेंस शुरू में इन्होंने लोगों को रखना शुरू कर दिया। एक मार्च से इन्होंने जो है बबीता, सौरभ और भी जतिन वगैरह को रखना शुरू कर दिया, तो फिर पैसे वगैरह जो है इनको चाहिए थे, तो मेरा तो फिलहाल उतना ही काम था।
फाइनेंशियल सपोर्ट आप कर रहे हैं।
हाँ, फाइनेंशियल और बच्ची को जो है पीछे से जब ये फील्ड पे रहे तो मैं इसको संभालूँ, तब ये एक साल की भी नहीं हुई थी तब मीना ने मूकनायक शुरू कर दिया था।
जैसे मूकनायक आप शुरू कर करते हैं या फिर आप दोनों भी मीडिया पर्सन हैं, मीडिया से ही आते हैं, तो फिर आपका ये इस इस मिशन मूवमेंट में जैसे, क्योंकि हम मिशन मूवमेंट इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक ये हम उन लोगों की बात कर रहे हैं जिन लोगों की, जो लोग सताए गए हैं हज़ारों सालों, उनकी बात आप कर रहे हैं। तो ये वैचारिक जो आपका लेन देन है या फिर आदान प्रदान हुआ, तो ये कैसे आप एक साथ कैसे आए?
अ, ये हम लोगों की आपसी समझ है और मैंने सही बताऊँ तो अंबेडकर को बहुत लेट जाना और राजा भी जो हैं मेरे साथ जुड़े, तो वैसे वो जान रहे थे चीज़ें, लेकिन इतना डीपली हम लोग जब साथ आए और ऐसे लोगों के साथ मिलते रहे, इस तरह के हमारे कॉन्टैक्ट बने, तो हम लोगों की और आपसी समझ जो है बढ़ती गई और हम लोग हमेशा डिस्कशन करते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि रूम में सिर्फ हम हस्बैंड वाइफ की तरह रहते हैं, हम पूरा एकदम दोस्त की तरह डिस्कशन करते हैं किसी मुद्दे को लेके। कई बार ऐसा होता है इतनी बहस हो जाती है कि अपनी बात पर अड़े रहते हैं, मैं अपनी बात पर अड़े रह, रहती हूँ, तो फिर हम लोग तीसरे को इन्वॉल्व करते हैं। तो ऐसा भी होता है, तो वो पूरा डिस्कशन हमारा चलता रहता है किसी चीज़ को लेकर। तो वो सारी चीज़ें ऐसी ही आई क्योंकि लोगों से हम फिर मिलते रहे और जिस फिर मैंने वो अपने आप पे प्रैक्टिस किया ना, वो कास्टिज़म वो प्रैक्टिस किया। तो जब मैंने अपने ऊपर प्रैक्टिस किया, क्योंकि मैं दिल्ली में रही हूँ, इतने अच्छे मीडिया ऑर्गेनाइजेशन में काम किया है, मैंने कहा जब मेरे साथ हो सकता है तो और लोगों के साथ कितना होता होगा, और उन लोगों को पता भी नहीं है अभी। तो फिर मैं इस साइड को आई कि हम मुझे वो मुद्दे लाने हैं और उन लोगों की उन लोगों की हकीकत दिखानी है जो अभी तक पर्दे के पीछे बैठे हुए हैं और बहुत अच्छे हैं, बच्ची बहुत अच्छी इमेज उन्होंने बना रखी है सोशल मीडिया पे। तो मैं सोचती हूँ कि मैं वैसा काम करूँ कि मैं अपने काम से पहचानी जाऊँ। मैं मैं ये नहीं कि meena kotwal है तो इसका काम देखा जाए, नहीं, इसका काम है तो meena kotwal है। तो हम लोग इस तरह से फिर इस तरह से हम लोगों ने अपना काम बढ़ाया।
आपके साथ मीडिया हाउस में आपने जहाँ काम किया BBC में हमने देखा, तो वहाँ पर भी आपके साथ काफ़ी शोषण हुआ, उत्पीड़न हुआ, ये चीज़ें भी हमको समझ आई। तो फिर उसमें कैसे दिक्कतें आपको, मतलब एक्चुअली क्या होता था उत्पीड़न में, कैसे टारगेट किया करते थे, प्रेशराइज किया करते थे या और क्या चीज़?
देखिए क्योंकि देखिए मैं हमेशा कहती हूँ शहरों का जो कास्टिज़म है ना वो एकदम अलग होता है। आप गाँव देहात में जाएंगे तो उनको पता है कि अच्छा इस जात का है, इसको छूना है, नहीं छूना है, यहाँ पानी भरना है, नहीं पानी भरना है, तो इस इतना ही है ना, ऐसी लिमिटेशन होती है, विजिबल है वो, ठीक है।
तो विजिबल रहता है,
लेकिन शहरों में क्या है, दिमाग का कास्टिज़म है। उनको पता है कि सामने वाले की कास्ट क्या है तो वो किस तरह से करेंगे। अगर वो सीनियर पोस्ट पे हैं तो आपकी स्टोरी पास नहीं करेंगे, आपको इग्नोर करेंगे, ठीक है, आपको कभी भी सुना देंगे, आपके काम पर आपको जज करेंगे, डांट देंगे, आपको हमेशा ऐसा डिमीन करेंगे, आपको इस तरह से आ, कर देंगे कि आपको कुछ आता ही नहीं है, मतलब ऐसे उठ के आ गए हो या यहाँ तक पहुँच के आए, आप बेकार हो, किसी अलग प्लेनेट से आए हो, तो ऐसा फील आपको कराते हैं।
फील करवाते हैं ऐसे।
तो वो एकदम उनके उनको पता है कि हम लोग जैसे उनको कास्टिस्ट अगर कुछ शब्द बोलेंगे, कुछ इस तरह से बोलेंगे तो एफआईआर भी हो सकती है। उन्हें ये भी पता है कि हमारे कौन से राइट है और उनके कौन से राइट हैं। तो पूरा वो जागरूक है इस चीज़ को लेके, तो वो पूरा बचते हुए करते हैं कि ऐसा कास्टिज्म करें कि उसका कोई सबूत ना रहो, क्योंकि वो बिहेवियर में है उनके।
उसका कोई सबूत नहीं है। आपकी आँखों में जैसे हम लोग मैं एक महिला हूँ तो मुझे सामने वाले पुरुष की आँख देख के समझ में आ जाता है कि वो मुझे किस नीयत से देख रहा है, है ना? तो ऐसे हम लोगों को भी समझ में आता है कि सामने वाला अगर कास्टिस्ट है तो उसकी आँखों से मैं समझ सकती हूँ कि वो मुझे किस तरह से देख रहा है, किस तरह से मेरा बिहेव कर रखा है। अब मैं उसका प्रूफ प्रूफ दे के तो नहीं घूमूँगी कि हाँ देखो मैंने उसकी आँखों में देखा ये सारी चीज़ें। तो वो इस तरह का कास्टिज़्म होता है, इतना इतना बारीक होता है कि जिसके संग हो रहा है ना वही समझ सकता है, कोई और नहीं उसको समझ
आईआईएमसी से पढ़े हैं, मतलब इतना रेपुटेशन वाला इंस्टीट्यूट है वो, पूरे देश में यही जाना जाता है कि वहीं से दिग्गज पत्रकार आए हैं और उसके बाद भी ज्ञान का कहो या नॉलेज का कहो, डिग्री का जब इस प्रकार से वैल्यू नहीं होता है और जाति के आधार पर आपको जज करते हैं, तो काफ़ी दर्दनाक वो समय रहा होगा, वो दौर रहा होगा, क्योंकि मेंटलिटी भी काफ़ी जो है ख़राब हो जाती है। कैसे उभर पाई फिर आप इसमें?
अ, देखिए उभरना बहुत मुश्किल था क्योंकि मैंने उस समय सुसाइड करने की कोशिश की थी, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन हो गया था मुझे। मैं कभी सर दर्द की गोली भी नहीं खाती हूँ क्योंकि मैं दवाई से बहुत दूर भागती हूँ और उस समय मुझे जो एंटी डिप्रेशन की गोलियाँ खानी पड़ रही हैं, मैं राजा को बताती थी सारी चीज़। तो शुरू में जैसे राजा भी विश्वास नहीं करते थे क्योंकि BBC की जो रेपुटेशन है ना वो बहुत हाई थी। मतलब जैसे ही आप कहोगे कि BBC में ऐसा हुआ तो सारी की एक उंगली उधर है तो तीन उंगली आपकी तरफ होंगी कि सब आपकी उंगली, अच्छा आप ही में कुछ ना कुछ कमी है, आप में ही कुछ है। तो जैसे राजा को भी शुरू में विश्वास नहीं हुआ, नहीं कि तुम ज़्यादा सोच रही हो, ऐसा तो कुछ है ही नहीं, वहाँ के लोग तो इतने अच्छे हैं, ऐसी स्टोरीज़ करते हैं ये। तो मुझे लगा कि जब राजा नहीं समझ पा रहा तो किसी और को मैं क्या बताऊँ। तो मैंने ना ही किसी ऑफिस में किसी को बताई थी, ना ही कभी अपने फ्रेंड सर्कल में ये सारी चीज़ें बताई थी, क्योंकि मैं भी उस चीज़ को समझ ही नहीं पा रही थी उस समय। मुझे लग रहा था मेरे अंदर ही कमी है, मेरे अंदर ही कमी है, क्योंकि इतना उन्होंने फ़ील करा दिया था कि ऐसा लग रहा था मेरे अंदर ही सारी कमी है, मैं उस उस लेवल का काम ही नहीं कर पा रही हूँ। लेकिन मेरे काम को जैसे लड़ते झगड़ते में कुछ स्टोरीज़ की है मैंने और बाहर मुझे अवार्ड मिल रहे हैं, लोग तारीफ़ कर रहे हैं, तो फिर मैंने कहा ऐसा कैसे हो सकता है कि सिर्फ ऑफिस के लोगों को पसंद नहीं आ रही और बाहर के लोगों को पसंद आ रही, यानी कहीं ना कुछ तो ऐसा गैप है। तो फिर वो सारी चीज़ें देखा और फिर क्या कहते हैं, जैसे मैं जो स्टोरी पास कर रही हूँ, मतलब मैं जो स्टोरी दे रही हूँ वो फेल कर देते हैं, सेम स्टोरी कोई और दे रहा है मेरे, है ना, और मेरी सेम स्टोरी तो उसकी पास कर दे रहे हैं। तो फिर वो सारी चीज़ें मैंने रियलाइज़ करने लगी और फिर मैंने एडिटर्स को क- वो बोला, कोई ना मानता नहीं था उस चीज़ को लेके। तो फिर मैं सोशल मीडिया पे एक दो पोस्ट लिख दिया तो सोशल मीडिया पे वो लिखने से मना कर देते थे, नहीं ऐसी ऐसी चीज़ें आप नहीं लिख सकते हो। तो मैं क्या करती थी, राजा को फिर डीएम करती थी, राजा को इनबॉक्स में भेजती रहती थी, क्योंकि लिखने से मेरा थोड़ा-सा कम होता था। मैं किसी को बता तो सकती नहीं थी, तो मैं सोचती थी लिखती थी। कई बार होता था हाँ, तो लिख के कई बार डिलीट भी कर देती थी, लिख के कई बार सेव ड्राफ्ट में भी रख देती थी, अपने आप को ही मेल कर देती थी। इस तरह से भी मैं उसको कम करने की कोशिश करती थी।
अब जैसे इनके साथ जो शोषण हुआ, उत्पीड़न हुआ या कास्टिज्म जो हुआ, तो आप तो बिहार से आते हैं, तो आपको भी ऐसा कोई अनुभव आया है? और उसके बाद आप इस मेन स्ट्रीम मीडिया में भी आपने काम किया है, तो आपको कुछ एक्सपीरियंस रहा है ऐसा?
देखिए, अम, हम लोगों ने इंटरकास्ट मैरिज शादी की है, तो मैं अपनी कास्ट को लेकर तो मैं चर्चा नहीं करता हूँ, लेकिन चूँकि आपने पूछा है तो जो मेरा जो कास्ट है वो प्रिविलेज कास्ट है, जिनको प्रिविलेज मिला हुआ है, जिनको सदियों से जो है हर तरह का जो है प्रिविलेज समाज ने दिया है। तो मेरे साथ तो वो उस तरह की चीज़ें नहीं हुई हैं। हाँ, बट चूँकि मेरा नाम मीना से जुड़ा हुआ है, तो कई सारे दोस्त जो है छूट गए, कई सारे दोस्त बन गए, इस तरह की चीज़ें हुई हैं। और दूसरी बात है कि जब मीना के साथ शुरू में हो रहा था तो सच में मतलब मुझे लगा कि मीना ज़्यादा सोच रही है, क्योंकि BBC में आपकी स्टोरीज ऐसी होती है कि आपको लगता है कि यार ये लोग कितना अच्छा काम कर रहे हैं, दलितों की, आदिवासियों की, मुस्लिमों की, महिलाओं की, हर तरह की स्टोरी करते हैं। तो आपको विश्वास ही नहीं होता कि BBC ऐसा सोच सकता है। लेकिन जब छः महीने बाद इनका वजन वगैरह घटना शुरू हुआ और छः महीने बाद जब इनका जो है चिड़चिड़ापन, गुस्सा, हाइपरटेंशन ये सब शुरू हुआ, तो मुझे लगा कि कहीं तो कोई दिक्कत है। Then हम लोगों ने इनको डॉक्टर के पास ले जाके दिखाना शुरू किया, तब मुझे समझ में आया कि इसके साथ वहाँ पे प्रॉब्लम है। फिर जब इसने पोस्ट वगैरह डालना शुरू किया, इनबॉक्स करना शुरू किया, दिन भर बैठ के इनबॉक्स करती थी कि अभी ऑफिस में ये हो रहा है, मुझे डांटा जा रहा है, फालतू में जो है मेरी स्टोरी जो है पास नहीं कर रहे हैं, और सामने वाला जो है इस तरह से बिहेव कर रहा है जैसे कि मैं किसी दूसरे समाज से आई हूँ, चाहे दूसरे ग्रह से आई हूँ, एलियन हूँ मैं। तो ये सारी चीज़ें आती थी तो मुझे समझ में आ गया कि नहीं, क्योंकि उस समय हम लोग भी उतना जो है जातिवाद को कि BBC में हो सकता है उसको जो है ना हम लोग एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रहे थे, समझ ही नहीं पा रहे थे। हमें लगता है शायद हमारे अंदर कमी है, हम उस कमी को दूर करते हैं, लेकिन कमी हमारे अंदर नहीं, कमी उनके अंदर थी कि उनकी जो सोच थी वो बीमारी सोच थी और घटिया सोच थी, जिसको हम लोग बाद में बहुत अच्छे से समझ गए। और बाद में फिर मीना ने जो है वो पूरी लड़ाई लड़ी, मुहिम लड़ी, और मैंने कहा आपकी लड़ाई आप लड़िए, मैं आपके साथ खड़ा हूँ पीछे हर बार की तरह।
हमारे साथ थे दो मीडिया पर्सन, एक राजा सर और मीना मैम, जिन्होंने the mooknayak शुरू किया। वेबसाइट इनका चल रहा है और यूट्यूब पर भी the mooknayak आपकी आवाज़ के नाम से इनका चैनल है। लगातार हाशिए पर रहे समाज की बात करते हैं, समाज में हो रहे उत्पीड़न की आवाज़ बनते हैं। इनके चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और रिप्लाई दे, कमेंट करके इनको प्रतिक्रिया दे। ये लड़ाई लड़ रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं समाज के लिए। आप क्या सोचते हैं इस पर कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बने रहे the think पर। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।